कपिल जी लोग कहते हैं रिष्टा नहीं हो रहा है रिष्टा नहीं हो रहा है मैं यह कहता हूं जब रिष्टेदार यह खतम होती जा रही है तो रिष्टे होंगे कहां से पहले के टाइम में कपिल जी आपको पता क्या होता था लोग जब किसी रिष्टेदार के यहां जाते थे ना तो दो दिन तक रुकते थे अगले रिष्टेदार के जो परिवार वाले होते थे थे ना उसके साथ बाते करते थे अपस में बातें आदान परदान होती थी तब जाके कोई दूसरा रिस्ता ते होता था और हो भी जाता था पहले की टाइम में लोग ये कहते हैं कि लड़के को बीना देखे या ना शादी ते करके आ जाते थे एक समय के लिए तो अगर ऐसा सोचें ना कि यार ऐसा थोड़ी होता हुगा लेकिन होता था मैंने मेरा दादो जी को पूचा फिर दादो जी ने ये बताया था कि भाई या शे होता था लेकिन अब नहीं होता अब करने के भी नहीं होता क्यों इसका जबाव मैं दूँआ अब गया हुता है सबसे पहली बात तो अपने यह करते हैं कि जैसे आप किशी रिस्तेदार यह जाएंगे ना तो पहली बात तो मोटर सैंकल लेके जाएगे क्योंकि साम को घर पे आना है रात रात रुकने के लिए टाइम नहीं है ना अपने पर तो मोटर सांकल लेके जाएंगे या फिर जिसके पास गाड़ी है वो गाड़ी लेके जाएगा जाने के बाद में लास्ट दो मिनिट तक वो रामा शामा होती है रामा शामा खतम होने के बाद में फिर दोनों रिष्टेदार अपने अपने फॉन में लग जाते हैं ऐसे कोई Facebook देख रहा है, कोई Insta पे Reel देख रहा है, कोई WhatsApp पे chatting कर रहा है, किसी को कोई मतलब नहीं है, कि भई कोई रिष्ट्यदार आया है, कोई स्रमाचार पुट सेंग, कोई मतलब नहीं है, फिर चाही पीएंगे, चाही पीने के बाद हम बोलेंगे आज थोड़ी जल्दी करो लेट हो रहे है, स्टार्ट किया, घर पे आगई, घर पे कोई कामी नहीं है, फिर बोलते हैं, रिष्टा नहीं हो रहा है, होंगे रिष्टे, ऐसे चलता रहा है ना, तो रिष्टे होंगे, लेकिन दूसरे तरीके से होंगे, ऐसे नहीं होंगे फिर, और सच बता रहा है कि ओपिल जी ये रिष्ट दर्याथ खत्म होती जारी थोड़े से टाइम बाद में ज्यादा टाइम की बात नहीं कर रहा हूं मैं यह नहीं कर रहा हूं कि 2068-70 यह ने करों में बस थोड़ी से टाइम बाद में रिष्टिदारी बिल्कुल खत्म जाएगी। किसी भी रिष्टिदार को किसी भी रिष्टिदार से प्रेम नहीं रहेगा। कपिल जी सच बतारों मेरे दादो जी कहते हैं कि बेटा जब मेरा रिष्ठा हुऊ था न तो मैं गरपी ने था वो मैं बार गया हुऊ था कहीं फीछे रिष्ठ वाले आये और रिष्ठा करके चले गए मेरेको तो रिष्ट आउने कि बाद में भी पता नहीं चला वो साधी वाड़े साधी के दिन तीन दिन चार दिन पहले वो बान भी ठाती है न उस दिन मेरेको बुलाया इधरा इतर पाटड़े पे बैठ देरी साधी करेंगे फिर तकड़ा काम होता अधर पहले अब कोई रिष्टेदार देखने आता है ना आज के टाइम में तो पहले तो वो लड़के को ऐसे बाहर बाहर गुमेगा लेकिन फिर भी उनके पसंद नहीं आता फिर वो लड़का भी मनी मन में सोसरा होता है शाड़ो प्रसंद कर लो मेरेको कैसे बैसे भी करके पसंद कर लो लेकिन वो गोड़क गूमते हैं पहले फिर भी पसंद नहीं आता कपिल जी हद पार तो तबो जाती है जब वो ये कहते हैं ना पेठा थोड़ा चल के दिखाओ सालो बैस खरीदने आयो इदर चल के दिखाओ और दूसरा कपिल जी सर्च बताराओं दूसरी जो वजय है न रिष्टे ने उनेगी वो है एक नसा पहले के टाइम में दारू पहले भी बीटे थे लोग लेकिन लोग दारू पीने के बाद में डरते थे कि अपने घरवालों को पता ने चल जाए परिवारवालों को पता ने चल जाए रिष्टेदारी में पता ने चल जाए लेकिन अब उसका उल्ट्रा है जब तक घरवालों को परिवारवालों को रिष्टेदारों को पता ने चल ले न तब तक धरूपिने का मज़ाई निये रिष्टे अभी भी हो सकते हैं मैं यह नहीं कहता कि रिष्टे नहीं होंगे मेरा कहने का मतलब है रिष्टे अभी भी हो सकते हैं लेकिन रिलेशन्सिप बनाने के लिए है ना रिलेशन वालों को टाइम देना पड़ेगा अपने रिष्टेदारों को टाइम देना पड़ेगा और वो टाइम आपके पास है नहीं वो टाइम तभी आएगा जब आप मोबाइल से बचा कर जो टाइम अपने पास सेव रखोगे वो टाइम अगर आप रेलेशन सेप को दोगे तब आपका रेलेशन मजबूत होगा ये बात पता सबको है मैं ये चीज़ बता रहा हूँ नहीं ये चीज़े पता सबको है लेकिन करता कोई नहीं है